धरती में फिर से मंडराए खतरों के बादल। क्या डायनासोर की तरह मनुष्य जाति की भी हो जाएगी अंत? nasa ने फिर से दिया है चेतावनी। अंतरिक्ष को हम जितना जानते हैं उससे कई ज़्यादा रहस्य और भी इसके अंदर दफन है। धीरे धीरे साइंटिस्ट उसको उजागर करने की कोशिश में जुटे हुए हैं। जब पूरी दुनिया क्रिसमस मनाने में व्यस्त है, तब nasa ने पांच विशाल धूमकेतु के बारे में सतर्क किया है जो आश्चर्यजनक गति से हमारी पृथ्वी की ओर बढ़ रहा है। nasa दिन ब दिन नए नए धूमकेतु के बारे में हमें इंफॉर्मेशन दे रहा है। अब फिर से nasa ने एक Asteroid की लिस्ट जारी किया है जो तेजी से पृथ्वी की ओर बढ़ रहे हैं। आज भी लोग वो विशालकाय धूमकेतु के बारे में सुनते हैं जो डायनासोर की प्रजाति को खत्म कर चुका है, तो लोगों के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। अभी जिस Asteroid के बारे में nasa ने जानकारी दी है उसका आकार, गति और धरती से टकराने की संभवता काफी ज्यादा है। उससे अब साइंटिस्ट की भी नींद उड़ चुके हैं। ये Asteroid कभी बहुत छोटे तो कभी इतने बड़े होते हैं कि वे दुनिया के एक चौथाई हिस्से को भी मिटा सकते हैं। आज हमारे धरती के नज़दीक आने वाले पांच विशालकाय Asteroid में से एक करीब पाँच सौ सत्तर फीट बड़ा है। इसको nasa ने दो हज़ार दस एक्स सी फिफ्टीन के नाम से आइडेंटिफाई किया है। ये Asteroid महज सात लाख बहत्तर हजार तीन सौ अठारह किलोमीटर की दूरी पर आज धरती के सबसे करीब आएगा। nasa के रिपोर्ट के मुताबिक ये धूमकेतु पहले से ही लगभग छत्तीस हजार तीन सौ अट्ठावन किलोमीटर प्रति घंटे की गति से हमारे पृथ्वी की ओर बढ़ रहा है। इस Asteroid की गति की तुलना अगर हाइपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइल से करें तो मिसाइल की गति इसके सामने कुछ भी नहीं है। इसीलिए ये Asteroid अन्य Asteroid से बहुत ही खतरनाक हैं। nasa ने खुलासा किया है कि ये पाँच सौ सत्तर फीट का विशालकाय धूमकेतु एक चालीस माले का इमारत जितना बड़ा है। ये Asteroid अपोलो Asteroid ग्रुप से बिलोंग करता है। आपके जानकारी के लिए बता दूं कि इस Asteroid का खोज पाँच दिसंबर दो हज़ार दस को किया गया था। इस Asteroid को सूर्य के चारों ओर एक चक्कर पूरा करने में लगभग दो सौ उनतीस दिन लगते हैं, जबकि सूर्य से इसकी मैक्सिमम डिस्टेंस एक सौ छप्पन मिलियन किलोमीटर और मिनिमम डिस्टेंस चौंसठ मिलियन किलोमीटर है। इन Asteroid की तरह और भी कई Asteroid अंतरिक्ष में मौजूद हैं। कौन सा Asteroid कब हमारी पृथ्वी का विध्वंस का कारण बनेगा, कोई कुछ नहीं कह सकता।
आज के वीडियो में इतना ही। दोस्तों, मेरा ये वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर देना। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।